Postpartum depression depression का एक ऐसा प्रकार है जो कि महिलाओं में जन्म देने के बाद, यानी कि जब डिलीवरी हो जाती है, जब बच्चे को जन्म दे लेती हैं महिलाएं, तब उनमें ये depression देखा जाता है। आप में से बहुत सारे लोगों ने इस टर्म का नाम हो सकता है पहले भी सुना हो और कई लोगों ने ना भी सुना हो। Postpartum depression एक्चुअली ये ऐसा टर्म है जिसको हमने हम में से काफ़ी लोगों ने सुना तो है, लेकिन शायद इसको हम मानने से इनकार कर देते हैं कि कोई महिला अगर बच्चे को जन्म देती है तो उसको depression कैसे हो सकता है। ये एक बड़ा कॉमन सा मिसकंसेप्शन है, लेकिन ये फैक्ट है। एक्चुअली मैं अक्रॉस the globe, मतलब वर्ल्ड वाइड बहुत सारी महिलाएं ऐसी हैं जो कि postpartum depression से सफ़र करती हैं। टाइमली उनका treatment या मैनेजमेंट नहीं किया जाता है, जिसकी वजह से उनको लंबे समय के लिए इस कंडीशन से झेलना पड़ता है, इस सिचुएशन से झेलना पड़ता है, जिसका असर उनके अपने सेहत पे, उनके बच्चे के सेहत पे और कह सकते हैं कि परिवार के सेहत पे देखा जा सकता है। लेकिन फिर भी स्पेशली हमारी अपनी कंट्री में इस चीज़ को मानने से हम आ, इनकार करते हैं कि ये कोई कंडीशन या टर्मिनोलॉजी नहीं हो सकती है। बट फैक्ट यही है, ट्रस्ट मी, फैक्ट यही है कि postpartum depression is a real thing और इससे बहुत सारी महिलाएं सफ़र करती हैं। एक्चुअली बच्चे का होना कहीं भी पूरे परिवार के लिए, ना सिर्फ उस महिला के लिए जो कि जन्म देती है, बल्कि पूरे परिवार के लिए बहुत ज़्यादा खुशी की बात होती है। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि जो महिला बच्चे को जन्म दे रही है वो बहुत सारे चेंजेस से उस दौरान गुजरती है। बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं, बहुत बुरी तरह से जो कि महिला को मेंटली एंड फिजिकली अफेक्ट करते हैं। बहुत सारे हार्मोनल फ्लक्चुएशंस होते हैं, मेंटली कई सारी चीज़ें उसके दिमाग में चल रही होती हैं, फिजिकली बहुत सारे चेंजेस होते हैं, बॉडी चेंजेस होते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें होती हैं इसकी वजह से जो फीमेल है जिसने कि अभी जन्म दिया है उसके बिहेवियर में नॉर्मल कुछ एक चेंजेस आने बहुत नॉर्मल हैं। लेकिन जब ये चेंजेस सिवियर होने लगते हैं, लंबे समय तक बने रहते हैं, तो वो हो सकता है कि postpartum depression की वजह से हों। जैसे कि एक कंडीशन होता है जैसे जो कि जब हम बच्चे को जन्म देते हैं उसके कुछ एक दिन बाद ही, तीन चार दिन बाद से कह सकते हैं कि होता है, उसको कहते हैं baby blues. उसमें जो कि एक नॉर्मल कंडीशन है, I think maximum females को वो होता है, जिसमें कि जो फीमेल है उसको हो सकता है बहुत रोना आता है, खाना बहुत ज़्यादा नहीं खाने का मन करता है, अकेले रहने का मन करता है, उसको समझ नहीं आता है कि क्या करना है। बच्चे से कई बार थोड़ा सा बॉन्ड करने में प्रॉब्लम होती है क्योंकि उसको एग्जैक्टली नहीं पता है कि ये जो नई कंडीशन लाइफ में आई है उसके साथ कैसे डील करना है। इरिटेबिलिटी जैसी कंडीशन हो सकती है, सोने में तकलीफ़ हो सकती है और काफ़ी एंजाइटी जैसी फीलिंग हो सकती है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये काफ़ी कॉमन है और ये baby blues इनको कहा जाता है। लेकिन जब ये कंडीशंस बहुत सिवियरली अफेक्ट करने लगते हैं और एक पर्टिकुलर टाइम के बाद भी नहीं जाती है, लंबे समय तक प्रेजेंट रहती हैं और ये फीमेल और इसकी बेबी की हेल्थ को अफेक्ट करने लगती हैं, तो हो सकता है कि ये postpartum depression है। तो अगर हमें ऐसी कोई भी कंडीशन महसूस होती है तो हमें तुरंत अपने गायनिकोलॉजिस्ट से इसके बारे में बात करनी चाहिए, कंसल्ट करना चाहिए, ताकि अगर ऐसी कोई भी कंडीशन है तो उसको फर्दर जो कंसर्न डॉक्टर है उनके पास इसको एडवाइस के लिए भेजा जा सके और जैसा भी रिक्वायर्ड ट्रीटमेंट और मैनेजमेंट है उसको अपनाया जा सके। क्योंकि अगर हम इसको टाइमली समझ लेते हैं और मैनेज कर लेते हैं, ट्रीटमेंट इसका हो जाता है, तो हम जो महिला है उसकी सेहत को भी बचाते हैं, जो बेबी है उस पर भी, क्योंकि अगर मदर हैप्पी नहीं है, मदर हेल्दी नहीं है, तो जो बच्चा है उसके भी हेल्थ पे बहुत नेगेटिव इफेक्ट होता है, तो उसको भी बचाते हैं और ओवरऑल फैमिली पे इसके काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट्स होते हैं, तो उससे भी हम सेव करते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि एग्जैक्ट क्या लक्षण होते हैं postpartum depression के। ये बच्चे के जन्म देने के कुछ दिन बाद से हम महिला में देख सकते हैं। जो मदर है, जो न्यू मदर है, उसको हो सकता है कि बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड फील करती है। ओवरऑल उसका जो मूड है, मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा होंगे, ओवरऑल उसके जो मूड है वो डिप्रेस्ड होगा। साथ ही साथ उसको बहुत ज़्यादा रोना आ सकता है विदाउट नोइंग द रीज़न. उसको एग्जैक्ट रीज़न भी नहीं समझ आएगा कि आखिर वो क्यों रो रही है। वो उसकी जो ओवरवेलमिंग उसका जो फीलिंग होता है उसकी वजह से बहुत ज़्यादा रोने का भी कंडीशन हो सकता है। या तो मदर को बहुत नींद आएगी या फिर बिल्कुल नींद नहीं आएगी, सोने में तकलीफ़ होगी, भूख या तो बहुत ज़्यादा लगेगी, बहुत ज़्यादा खाना होगा, या फिर बिल्कुल खाने की इच्छा नहीं होगी। मतलब दोनों आप देख रहे हैं कि एक्सट्रीम कंडीशंस हैं सारी। उसको अपने बच्चे के साथ बॉन्ड करने में दिक्कत होगी। कई बार होता है कि बेबी की डिसलाइकिंग हो जाती है कि वो अपने बच्चे को पसंद ही नहीं करती है। कई बार लगता है कि वो एक अच्छी मदर नहीं है और अपने बच्चे की केयर नहीं कर सकती है, वो डिज़र्व नहीं करती है। इस तरीके की भी फीलिंग्स न्यू मदर में आ सकती हैं। रिपीटेड सुसाइडल थॉट्स आ सकते हैं और सेल्फ हार्म या फिर बेबी को हार्म करने के थॉट्स आ सकते हैं। तो आप ये देख रहे हैं कि काफ़ी एक्सट्रीम कंडीशंस हैं सारी। पूरे टाइम थकान, ड्रेन्ड, बिल्कुल ड्रेन ऑफ हो चुके हैं, ऐसी फीलिंग आ सकती है। किसी से बात करने का मन नहीं करेगा, जो चीज़ें करने में पहले अच्छा लगता था वो काम अब करने का मन नहीं करता, सोशलाइज करने का मन नहीं करता है। अपनी जो हॉबीज़ हम पहले परस्यू करते थे उनको बिल्कुल करना अच्छा नहीं लगता, जो भी इंटरेस्ट की चीज़ें थी उनको करना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। एक वर्थलेसनेस की फीलिंग होती है, होपलेसनेस की फीलिंग होती है, फ्यूचर क्या होगा, कैसे होगा, आ, क्या हम दोबारा अपने जैसे हम पहले जीते थे, मतलब बेबी होने के पहले, क्या वो चीज़ें हम कर पाएंगे या नहीं, इन सब का एक बड़ा ही वियर्ड सी थिंकिंग रहती है। सीवियर एंजाइटी हो सकता है, पैनिक पैनिक अटैक्स आ सकते हैं, एंगर बहुत ज़्यादा होता है, छोटी छोटी बातों पे गुस्सा आ सकता है, इवन बेबी पे भी गुस्सा आ सकता है। आ, कहीं भी फोकस करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो सकता है, आपस में हो सकता है कि झगड़े बढ़ जाएं हस्बैंड के साथ या बाकी फैमिली मेम्बर्स के साथ। तो ये जो सारे आ, मैंने आपको लक्षण बताए, हो सकता है कि सारे लक्षण मौजूद हों या फिर इनमें से कुछ लक्षण मौजूद हों, ज़रूरी नहीं है कि सारे ही लक्षण हों। तो वो डिपेंड करता है कंडीशन या सिचुएशन पे कितनी सिवियरिटी है उस कंडीशन की। तो ये जैसे कि बाकी और कोई भी हेल्थ इश्यू होता है जिसके लिए timely diagnosis, treatment and management management ज़रूरी है, बिल्कुल postpartum depression में भी सेम चीज़ होती है कि अगर हम टाइमली इसको समझ लेते हैं और टाइमली हम इसको इसके लिए मेडिकल हेल्प ले लेते हैं तो ये ठीक हो जाती है। इसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं कि ठीक नहीं होगी, और लेकिन हाँ, टाइमली समझना और ट्रीटमेंट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर हम इसको टाइमली ट्रीट नहीं करते हैं तो एक और कंडीशन होती है जिसको पोस्टपार्टम साइकोसिस कहा जाता है, जो कि इससे भी ज़्यादा further more I mean serious हो सकती है। तो टाइमली, बार बार मैं ये चीज़ रिपीट करूँ कि टाइमली समझना और ट्रीटमेंट करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर आपको ऐसी कोई भी Symptoms अपने अंदर महसूस हो रहे हैं या फिर किसी फैमिली मेम्बर को या फ्रेंड को समझ आता है कि जिस जो भी न्यू मदर उसमें चेंजेस नज़र आ रहे हैं, तो without harming her self confidence या फिर उसकी आइडेंटिटी को कोई क्राइसिस ना हो, प्रॉब्लम ना हो, हमें बात करनी चाहिए। और अगर जो मदर है उसको भी समझ आ रहा है तो उसको भी अपने लिए अपनी फैमिली से, फ्रेंड से बात करनी चाहिए। और इसको लेके कभी भी हेजिटेंट नहीं होना चाहिए, एम्बेरेस्ड या अशेम्ड फील नहीं करना चाहिए। एक बहुत ही कॉमन कंडीशन है जिससे कि बहुत सारी महिलाएं, बहुत सारी न्यू मदर्स हैं अक्रॉस the globe, यानी कि पूरे विश्व में इस कंडीशन से बहुत सारी महिलाएं सफ़र करती हैं। बस प्रॉब्लम यही होता है कि इसके बारे में लोग बात नहीं करते हैं और ये एक लंबे समय तक रहने वाली कंडीशन बन जाती है। अच्छा, जिन लोगों में पहले भी साइकोलॉजिकल बिहेवियर बिहेवियरल कोई प्रॉब्लम रही है या पहले भी डिप्रेशन से जिन्होंने सफ़र किया, उनमें postpartum depression होने के चांसेस चांसेस और ज़्यादा होते हैं। अब अगर हम बात करें कि किस तरीके से इसकी Diagnosis होती है, किस तरीके से इसका ट्रीटमेंट होता है, जब तो जब हम इसको लेकर ऐसी कंडीशन को लेकर अपने डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपसे एक डिटेल टॉक करते हैं, मतलब एक आ, लंबी बातचीत करते हैं जिससे कि वो ये समझ पाएँ कि क्या ये शॉर्ट टर्म baby blues है या फिर एक्चुअल postpartum depression है, जो कि आप अपनी हिस्ट्री बताते हैं, आपकी ओवरऑल जो फीलिंग्स हैं, जिस तरह के थॉट्स आते हैं, सारी चीज़ें आप अपने डॉक्टर के साथ शेयर करते हैं। तो विदाउट एनी एम्बेरसमेंट और फीलिंग एनी लाइक कि हम कैसा फील करेंगे सामने वाले, आपको आराम से सारी चीज़ें, अपनी सारी फीलिंग्स एंड थॉट्स अपने डॉक्टर के साथ शेयर करनी चाहिए। तो ओवरऑल जैसा भी आप मेंटली, फिजिकली, इमोशनली जो भी फील कर रहे हैं वो सारा कुछ आपको अपने डॉक्टर से शेयर करना चाहिए। अकॉर्डिंगली आपके डॉक्टर जो भी रिक्वायर्ड इन्वेस्टिगेशंस हैं, लाइक डिप्रेशन स्क्रीनिंग और बाकी कोई भी रिलेटेड टेस्ट है, इन्वेस्टिगेशन है, वो परफॉर्म करते हैं to confirm the diagnosis of postpartum depression. अब जब ट्रीटमेंट की बारी आती है तो जो आपकी कंडीशन की सिवियरिटी है, जो depression, postpartum depression की जो सिवियरिटी है, आपकी जो पर्सनल नीड्स हैं, कई बार होता है कि जब हम बच्चे को बर्थ देते हैं तो हमारे हार्मोनल फ्लक्चुएशंस बहुत ज़्यादा होते हैं, थायराइड रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं या फिर और भी कई सारी अंडरलाइन मेडिकल कंडीशंस या तो उस टाइम डेवलप होती हैं या फिर पहले से होती हैं जो उस टाइम हमें पता चलती हैं। तो वो अगर कोई वैसे रिलेटेड कंडीशन है तो जो आपके डॉक्टर हैं, कंसर्न डॉक्टर के पास आपको उन बीमारियों के इलाज के लिए भेजते हैं और साथ ही साथ आपके अपनी पर्सनल नीड्स के हिसाब से, आपकी कंडीशन की सिवियरिटी के हिसाब से स्पेशल जो ट्रीटमेंट है postpartum depression के लिए उसको भी प्रोवाइड करते हैं। तो ओवरऑल चाहे baby blues हैं, चाहे डिप्रेशन की कंडीशन है, हमें जो बेसिक एडवाइस होता है, जैसे कि आपको जितना हो पाए आप अपने दिमाग और शरीर को आराम दीजिए, आपकी फैमिली और फ्रेंड्स जो हैं उनको आपकी कंडीशन समझनी चाहिए। घर में जो न्यू मदर है वो बहुत ज़्यादा चेंजेस से गुजर रही है तो उसको जितना आराम हो सके उतना आराम दे, बहुत ज़्यादा अलग से रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और इस तरह के बर्डन से उसको ना उसको उतना सारा बर्डन ना दें। और जो मदर है उसको कोशिश करनी चाहिए कि सोशलाइज़ करे, अपने जो फ्रेंड्स हैं, फैमिली है, उनके साथ कनेक्ट करे। जो न्यू मॉम्स हैं और दूसरी जो नई मदर्स हैं उनके साथ कनेक्ट करें, उनसे अपनी फीलिंग्स और थॉट को शेयर करें ताकि उनके जो एक्सपीरियंसेस हैं वो उनसे कुछ सीख सकें या उससे अपना जो भी लर्निंग है वो ले सकें। साथ ही साथ जो मी टाइम है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, मतलब अपने लिए बच्चे को देखभाल, बच्चे की देखभाल कर रहे हैं, घर की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं साइड बाय साइड उसको भी थोड़ा बहुत निभा रहे हैं, लेकिन जो सिर्फ अपने लिए समय है वो भी थोड़ा सा देना ज़रूरी देना ज़रूरी है। जो भी लेजर टाइम है, आपको जो करना उस टाइम में पसंद है, कोई हॉबी का काम है, टीवी देखना, म्यूज़िक सुनना, उसको भी आप पूरा समय ज़रूर दें। साथ ही साथ इसके लिए साइकोथेरेपी की ज़रूरत होती है, जो आपके कंसर्न डॉक्टर हैं वो अकॉर्डिंगली आपको Advise करेंगे किस तरीके की साइकोथेरेपी थेरेपी चाहिए, किस तरीके के आ, किस तरीके से इसके लिए आगे प्रोसीड करना है, इसके बारे में डिटेल जानकारी आपके डॉक्टर दे सकते हैं। साथ ही साथ अगर कुछ दवाइयों की बात करें तो एंटी डिप्रेसेंट जैसी दवाइयाँ भी खाने के लिए दी जा सकती हैं। कितना और कैसे देना है वो आपकी सिचुएशन के हिसाब से आपके डॉक्टर डिसाइड करते हैं। साथ ही साथ अगर पोस्टपार्टम साइकोसिस, जैसे कि मैंने बताया था, वो postpartum depression का कॉम्प्लिकेशन है, पोस्टपार्टम साइकोसिस, उसके लिए भी कुछ एक दवाइयाँ होती हैं या फिर ई सी टी जैसे Treatment मोडालिटीज़ हैं जिनका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, ये सारे जो मैंने आपको एडवाइसेस दी हैं, इनको अगर हम अच्छे से फॉलो करें तो postpartum depression से भी हम ओवरकम कर सकते हैं। हम इस सिचुएशन के साथ कैसे कोप करें ये हम आसानी से समझ सकते हैं, क्योंकि ये सिर्फ प्रॉब्लम उस फीमेल की नहीं जिसने बर्थ दिया है, रादर ये पूरे परिवार के लिए। तो ऐसे में अकेले रहना बिल्कुल अवॉइड करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स से ज़रूर मदद मांगें। हमें हेजिटेंट या नहीं होना चाहिए कि लोग क्या सोचेंगे, हमें मदद की ज़रूरत है तो हमें मदद मांगनी चाहिए। हमें सुपर वुमेन या सुपर मदर बनने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल ह्यूमन बीइंग है तो नॉर्मल ह्यूमन बीइंग की तरह ही हमें रहना चाहिए। हम थकते हैं, हमें हेल्प की ज़रूरत है तो हमें इस चीज़ को एक्सेप्ट करना चाहिए। जो हमारे गोल्स हैं उनको रियलिस्टिक रखना चाहिए। हम सब कुछ एक साथ कर लेंगे, बच्चे को भी देख लेंगे, घर भी देख लेंगे, करियर भी कर लेंगे और भी चीज़ें कर लेंगे, इट्स नॉट पॉसिबल. तो हमें इस चीज़ को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Lifestyle हेल्दी रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा खाएं, हेल्दी खाएं, बैलेंस्ड न्यूट्रिशन लें और थोड़ा सा सैर करें, वॉक करें, थोड़ा सा एक्सरसाइज इंक्लूड करें, yoga, meditation. I know baby के साथ ये सब कुछ करना बहुत डिफिकल्ट है, पर थोड़ा सा समय निकाल सकते हैं जब बच्चा सो रहा है। ज़रूरी नहीं है हमें एकदम अर्ली आवर्स में, अर्ली मॉर्निंग में ही हमें चीज़ें करनी है। जब भी हमें जैसा भी समय मिल रहा है अकॉर्डिंगली हम कर सकते हैं। एनी how अकेले रहना बिल्कुल अवॉइड करें और अल्कोहल डिपेंडेंसी, स्मोक करना ये बिल्कुल ख़तरनाक है, ना सिर्फ अपनी सेहत के लिए बल्कि बच्चे के सेहत के लिए भी। तो टाइमली अगर हम इसको समझ लें तो जो postpartum depression हम अब ये समझ सकते हैं कि कोई कैरेक्टर फ्लॉ नहीं है, कोई एम्बेरस होने वाली चीज़ नहीं, it's pretty normal thing और काफ़ी सारी महिलाएं इससे सफ़र करती हैं। टाइमली अगर हम इसको समझ लेते हैं, ट्रीटमेंट ले लेते हैं तो ये ठीक हो जाता है। ऐसा कुछ नहीं कि ठीक नहीं होगा और इससे शर्माने की ज़रूरत है। तो इस कंडीशन को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके लक्षणों पे आप ज़रूर ध्यान दीजिए और आपको अपने में या फिर अपने फैमिली फ्रेंड्स में कहीं भी ऐसी कोई प्रॉब्लम नज़र आती है तो तुरंत इसके बारे में कंसल्ट करें। तो आज के अपने इस वीडियो में हमने बात की postpartum depression के बारे में। इससे रिलेटेड और भी कुछ सुझाव देना चाहते हैं या फिर और भी आप कुछ जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। धन्यवाद।